देखे रास्ता नहीं है उस तरफ जाने का रास्ता नहीं है कहां से पानी लाएंगे गया है जहां एक ही परिवार में तीन लोगों ने अपनी जाने इस तबाही में गवा दी है तो दोस्तों यहां पर सबसे अद्बुत बात यह है कि निराकोट गाउं में यह तीन किलो मीटर पैदल चलना पड़ता है में रोड से इसलिए यहां पर राहत समगरी के अगर हम बा आमिन वासियों से हम बात करेंगे इनको पूछेंगे कि क्या-क्या यहां पर इनको योजनाएं और क्या-क्या वाइदे इनसे किये गए हैं लेकिन दोस्तों वीडियो को मैं इन से बात करने से पहले आपसे आज बोलना चाहूंगा कि तमाम जितने भी प्रभावित गाउं ह ये आपदा आई है, चाए वो निरकोट गाउं हो, चाए वो मांडो हो, चाए वो कंकराडी गाउं हो, और भी ये आपदा, आपदा जिन गाउं में आई है, उन गाउं के लिए, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं फंड रेज करना चाहता हूँ, डोनेशन आप लोगों ने देना है लगवग 20 लाक का मेरा लक्षिया है एक भाई 20 रुपे 30 रुपे भी देगा और 2 लाक लोगों तक आपको ये वीडियो शेयर करनी है तभी हम इन गिरामिन वासियों की मदद कर पाएंगे जल्द से जल्द धरातल पर हम इनकी मदद करना चाहते हैं दोस्तों क्योंकि सासन पर सासन की प्रकरिया आप जानते हैं कि आज वो आज बोलेंगे कल कुछ होगा महीने लग जाते हैं और गरामिनों को उचित ब्यावस्ताएं समय पर नहीं मिल पाती है अगर मैं तबाही का मनजर आपको दिखाऊंगा तो ये देख लीजे कि इस तरह से ये जो बादल भीश ड्त बार नहीं कहूंगा इस वीडियो के माधियम से तमाम प्रभावित चेतरों में प्रभावित का में आपधा में जिन जिन लोगों को नुक्सान हुआ है उन लोगों की मदद के लिए आगे आना है भाई बेहन जो भी सोचल मीडिया के माध्यम चे इस वीडियो में मैं आपको पेटियम गूगल पे नंबर देने वाला हूँ 20 लाग का हमारा लक्ष है ज्यादा आपकी इच्छा है लेकिन 20-30 पताएंगी बताइए माता जी यहां पर कौन-कौन से नेता आये है आपकी मदद के लिए कोई भी नेता नहीं आया है तिसरे दिन तो वह आए छेतरी पटवारी होता है वह आये हैं तिसरे दिन कल सजवान जी आये थे आज स्यूटी प्यों टीयम यह सब आये थे लेकिन जि रहे मतलब यह नहीं रहा कि निरापोट कोई गाओं है कि यहां कुछ हुआ है किसी ने हमारी सुद्बूद ने लिए देखिए दोस्तों यह माताएं बोल रही है बहने बोल रही है तमाम युवा साथी गाओं के इस्थानिये लोग मेरे साथ हैं सबसे विचितर बात तो यह ह दूसरी बात मैं आपको बताता हूं यह गाओं अगर आप देखेंगे इस तरफ बड़ी जो नदी है जहां बादल फटा इस तरफ नाला है इस दूसरी तरफ दूसरी नदी है तो यह ऐसे दोनों तरफ से फसा हुआ गाओं है इस गाओं को जल से जल विस्तापित करवाना प्रसासन को प्रसासनिक अधिकारी यह मुष्टिक सोड बाड़ा गड़ी का छेतर है अधिकारी लोग जब आते हैं यहां पर तो यह चीज़ क्यों नहीं देखते हैं आखिर जब गाओं के लोग यहां रह रहे हैं तो उनको भगवान के भरोसे छोड़ के रखा हुआ कोई टेंट हो कोई बचाओ कारे सीगर सीगर पहुंचे अपदा आती है न्यूज हमें देखने को मिलती है तुरंत हमें बचाओ कारे के लिए आना चाहिए आगे इंशानियत को अगर जिंदा रखना है तो इन लोगों की मदद करनी है आप लोग असली भगवान नो दोस्त आगे ओक आग से पाट वहाँ आगे और अगर से बात करेंगे पाटवार केा विए उसने भगवान ने नियुक्त बचाओ किया है भगवानी माली कर दोस्तर आती हो कोई बात आई ये जो अबना ये डूसरी बार आ रहे ये बोत पहले आई आई थे नकार नो नो बड़नी यहां पर लोग आने से डरते हैं और यहां पर हमारे नेतागन आते भी तो लठी पकड़ के आ रहे हैं जिनको खुद लठी का सहारा है वो हमारा क्या भला करेंगे आने वाले 2022 में आप लोग जनता उनको आइना दिखाएगी चलिए यहां पर तमाम हमारे भाई लोग यहां प नहीं है हमारे सारी राष्टे बंद है सारी गोडे कच्छर भूल भूके अंदर मर रहे हैं उनके लिए रास्ता बाहर जाने के लिए नहीं है पुरे देश पर में मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप लोगों से आग्रा करना चाहूंगा इन लोगों की मदद कीजिए आप दा पुर्णे का काम है 20-30 रुपे से कुछ नहीं होगा इन लोगों के लिए हमें तमाम 2-3 गाओं जहां भी नुकसान हुआ है हमने 20 लाख रुपे रेज करने है 20 लाख रुपे का फंड्स हमने तयार करना है फिर तमाम ग्राम वासियों को हमने देना है दोस्तों आगे भी मैं यहां पर पानी की प्याइजल योजना इनकी ठप हो गई अब नजाने प्रसासन कब सुद लेगा और कब इनको सही पानी मौईया कराएगा कब योजनाय आएगी तमाम ये प्रसासन को प्रसासन भी सो रहा है दूसरी तरफ में आपको दिखाने वालो मकान किस तरह से लोग चकी है इस कमरे में वो भी बाल बाल बची है लेकिन यहां देख लीजिये दोस्तों इसकी हालत इसकी सुरक्षावाल की जिम्मेदारी आखिर है किसकी प्रसासन नेता क्या सब जूट बोलेंगे जुमले देंगे और वाइदे पर वाइदे करेंगे इस खेत की हालत है किस तरह से अपना बचाओ कर रहे है लेकिन सासन पर सासन कोई मीडिया भी यहां पर अभी तक पहुचा नहीं है मीडिया को कवर करना था मीडिया भी सिर्फ वहीं रोड साइड जो गाओं है वहीं जाता है लेकिन यहां तीन किलो मीटर चड़ाई पर चड़ कर इस तरह क गाउं में बाकी लेकिन लोगों के विकास के लिए एक रुपया नहीं है उनके पास ये लोग सत्ता में रह चुके हैं लोग हैं फिर भी इन्होंने धरातल पर आकर के जहां इंस्टेंट हेल्प होनी चाहिए तुरंत मदद होनी चाहिए वो मदद नहीं करते हैं ये लोग तो सब्सक्रा जो एरिया है भूस्कलन वाला छेतर है मैं लगाता है जाता हूँ चाहिए अपका मस्तारी हो चाहिए मुष्टिक सोड का कंकराडी हो चाहिए ये गाउ निरकोट हूँ और भी मैं लोगों ने जाने गवाई हैं तो मुझे याद आता है 20 साल हो गए हमारे उत्रा साइड कीजिए दोस्तों तो आएए मैं आगे और भी ग्रामीन वासियों से यहां पर जो रहती है माता हैं इंडिया देखिए माता की बात सुनिए यह कितने भावक हो रही है कितने डर डर के अपना एक-एक मिनट गुजार रही है माता बोलिए माता जी देखे रास्ता नहीं उस तरफ जाने का रास्ता नहीं है कहां से पानी लाएंगे कहां से घर की सामगरी लाएंगे रास्ता खतम हो गया यह फस गए हैं दोस्तों यहां रास्ता नहीं है उस तरफ जाने का यह तबाई का मंजर है लेकिन हमारे जो नेतागण है जहां तुरंत रहत मिलनी चाहिए चाहे हेलिकॉप्टर में आना चीए था, चाहे हमारे मुख्यमंत्री हो, चाहे हमारे विधायक जी हो, चाहे तमाम पार्टी, चाहे भाजबा कॉंग्रेश कोई भी पार्टी के नेता हो, चिर्फ वोट के लिए लोगों का उपयोग ना करें, लोगों की मदद करें, तो हमें लगेगा कि हाँ ये सच में समाज के सेवक हैं यहां देखे माता किस तरह से परिशान है पानी कौन भरके देगा इनके घर में घाने पिने की समगरी कौन लाएगा इनके घर में यहां तो सिर्फ फोटो खिचवानी है यहां तो सिर्फ सेलफी कॉंटेस चल रही है फोटो पट्टों को अपने पति कहां रहेंगे हम लोग हमारे तो खाई छपपड रहने का ठीकाना नहीं जो पुष्टा यहीं था सब कुछ कहां जाए हम लोग मेरी सबी से यह है कि आप हमें कहीं आश्याना दे हमारी बेबस्ता करें वह में सुरक्षी जगा पा कहीं रखें यही मे हमार आसने बना के दे इसे जादे में कुछ रही हैं बच्चे इनके साथ में रहते हैं आप सोच लीजिए एक एक व्यक्ति जब इस तरह दहशत में रह रहा किस तरह से एक एक मिनट उसका निकल रहा होगा और ऐसी है कि यह देको पहाड़ों में बरसात का मौसम अभी चली दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ डिरेक्ट सवाल मैं नेताओं से इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि हमने वोट दिया विकास के नाम पर विकास बोला है इन्होंने के विकास करेंगे यह आज हमारे गाओं की हालत है ब देश बिदेश में हमारे रहने वाले उत्राखंड के भाई बहन देव भूम इसे प्यार करने वाले लोगों तक पहुचाना चाहता हूं कि आपके देश में आपके छेतर में आपके गाओं में किस तरह की जिंदगी यहां पर एक एक ग्रामिन वासी अस्थानिय वासी अधिक्तातर स्वाल पूछता हूं हमारे नैताओं से और यह आगे भी पूछते रहूँ तो हमारी बात आगे तक पहुंचाएं कि हमारी इस गाव में हमें जल्द से जल्द जो रास्ते हैं जो पुछते हैं जो जादे खत्रे में पहले उनके लिए थोड़ा सुरक्षत दिवार की वह कर दे आप लोग तो मुआ जबी मिलना ही चाहिएं देखे किस तरह से देखे ग्रामिन लोग मजबूर हो जाते हैं बोलने के लिए वैसे उनका स्वाबिमान ऐसा है कि वो बोलते नहीं है वो हिच किचाते हैं लेकिन आज मजबूर हो गया एक एक ग्रामिन सरकारों से रिक्वेस्ट करके हाथ जोड के बिनती कर रहे हैं कि हमारी मदद कीजिए आगे आईए हमें जल्द से जल्द हमारे घरों के आगल बगल जहां सुरक्षा वाल नहीं है वहां सुरक्षा वाल दीजिए एक-एक माता बहन की आज पुकार सुनिए इस वीडियो को लगबक मेरी कैलकुलेशन के हिसाब कंशान से दोर्द लाख लोगों तक पहुँचाना है और दोर्द लाख लोग 20-20 रुरुपे कम से कम शेयर 20-20 रुपे डोनेट करेंगे इन गाओं की पीडितों की मदब के लिए हमें कम से कम 20 रुपे कट्था करना है दोश्तों इन ऑो तमाम माताओं की तमाम घाओं में जो भी समस्याएं हैं, जो भी इनका नुक्सान हुआ, जितनी भरपाई हो सकेगी, उतनी भरपाई हम सब लोगों को मिल जुल के करना है, क्योंकि आप ही भगवान हो, सासन पर सासन के भरोसे न जाने, कब कुछ इनको मिलने वाला होगा, ये आप भली बाती जानते, आप इनक जो जीवन भचेगा, तब सब कुछ होग पाएगा, फेले गाउन के चारों तरफ जो सुरच्छा दिवाल की भरपाई की जाए, ताकि गाउन जो सुरच्छा रहे हैं, और एक परसूंग जो राजितन से भिवाग आया है, उन्होंने रिपोर्ड की पूरी गाउन की रिपो वाग आरपर है तोरका बगल से भी है, उपर से भी नीटे से पूरा टोटा है, लेकि गाउन वाले के साथ भेदवाग क्या जा रहा है, हम भेदवाग ने तो बिलकुल किसी के साथ भेदवाग नहीं होना चाहिए, तो पूरी जनता से सड़क पर उतरेगी, और सासन पर सास बनाने में जनता का पैसा बरबाद करते हैं, अपने फायदे के लिए, लेकिन इनके लिए क्या जिनके लिए उपैसे आ रहे हैं, इनकी मदद कौन करेगा दोस्तों, आईए दोस्तों, विडियो को शेर करना है ज्यादा से जादा, जितने भी नेता यहां आते हैं, फिर इनकी पीड़ा कौन सुनेगा दोस्ता है? 10 साल से इतने बिजाएक होए, पर्म कोई, जीला पंचे सद्धे से हुए है किसी ने कोई कार नहीं कि आप नीचे से गाउं आये हैं, आप रास्ते देख सकते हैं तीन किलो मीटर है, रोड नहीं बनी अभी 20 सालों से इस गाउं के लिए, तमाम माताएं बेहने, कुछ सामान खाने पिने का सामान, तीन किलो मीटर उस चड़ाई के रास्ते में पैदे लाती है, क्या बीचती होगी इन पर, कौन सुनेगा इनकी पुकार, सरम आनी चाहिए ऐस पैसे नेताओं को, हो कह गया इन नेताओं को, जनता के पैसे पर नाचने वालों सरम आनी चाहिए, इसलिए मैं सवाल पूछता हूँ, एक गाउं की समस्या नहीं हल कर सकते हो तुम, गद्धी छोड़ दो तुम लोग, वागी चांद कुछ होगा, तो सब से पहले आज भी पैसे पहले को, जनता के लिए अज़रे होता है, पिर हमारी सरकारें बोलती है, पलायन क्यों हो रहा, इसलिए पलायन हो रहा, इसलिए गाउं में कोई विक्टि टिकना नहीं चाहता है, क्योंकि संचादन इस तरह से तुम लोगों ने ब्यावस्ताएं, इस तरह से ठप कर सरकारें, सरकारें के जिस विराएं, वो गाउं तक नहीं पहुच रही है, दोस्तों, बेसरासर निंद नहीं है, हमारे एक-एक पहाड में रहने वाली माताएं बहनों की पुकार सुनिए आज, और इन लोगों के लिए जितना हो सके, आगे बढ़ चड़ के अपना हिस्सा और इन लोगों की जितनी मदद हो सके, और आप लोगों पुर्णे का काम कर रहे हो, दोस्तों. इतने अधिकार यहां आए, किसी की किया है, सुद नहीं लिए, तिर्फ एक फॉर्मेल्टी निवाते गाउं के लिए है, अपने बालेंस के लिए आते हैं, तो हमें बोटों में गाउनों को चुचे बनाने हैं, बोटों में बहाँ चुप करने हैं, जब इक आगजों में सा चाही बोल रहे ही, सत्य घटना है दोस्तों, इसके उपर अगर किसी को विस्वास नहीं हो तो उसो डूब के मरना चाहिए, इससे ज्यादा ग्रामिन अप क्या करेंगे, अपना दिल काट के दिखा देंगे, अपना सीना भार के दिखा देंगे तुमको, यह देखिये ग्रामि वीडियो को आपने खूब प्यार देना है, और जल्दी मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, धन्यवाद